हम में से कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो दिन में कामकाज करने के बाद थोड़ा सा समय निकाल के एक झपकी ज़रूर लेते हैं और ये हमारी आदत भी हो जाती है। लेकिन जब एक छोटी सी झपकी गहरी नींद में बदल जाए और आपका कंट्रोल उस पर ना हो तो आप जानते हैं कि ये एक गंभीर बीमारी हो सकती है। तमाम लोगों को नींद से जुड़ी कई सारी बीमारियां होती हैं। इनमें से एक बीमारी है sleep attack. कुछ लोगों ने इसके बारे में सुना होगा, लेकिन कुछ लोगों ने शायद ही इसके बारे में सुना हो। sleep attack एक ऐसी समस्या है जिसमें आपको दिन के समय में अचानक से बहुत तेज बहुत तेज़ नींद आने लगती है। जैसे कि आप कुछ काम करने दिन में बैठ गए और अचानक से आपको नींद आ जाए। आप सोचते हैं कि एक छोटी सी झपकी ले लेते हैं, और वही नींद जब खुले तो बहुत सारा समय बीत चुका हो। ऐसी समस्याओं को कहते हैं sleep attack और मेडिकल भाषा में इसको नार्कोलेप्सी के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि ये नार्कोलेप्सी यानी कि sleep attack होता क्या है। sleep attack एक तंत्रिका तंत्र से जुड़ी एक बहुत ही गंभीर समस्या है जो आपके नींद के पैटर्न को प्रभावित करती है। इस प्रॉब्लम की वजह से आपको अचानक से तेज़ नींद आने लगती है। भले ही आप रात को कितनी ही देर सोए हों, आप सुबेरे देर में उठे हों, लेकिन फिर भी दिन के टाइम पे आप सोते हैं तो इतनी गहरी नींद में सो जाते हैं कि आपको टाइम का पता ही नहीं चलता। इस प्रॉब्लम से ना सिर्फ हमारा नर्वस सिस्टम बल्कि हमारी पूरी हेल्थ प्रभावित होती है। ऐसी प्रॉब्लम से जूझ रहे व्यक्ति का पूरा दिन खराब हो जाता है, रोज़ के कामों में ये बाधा डालती है, रोज़ के काम इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। sleep attack एक ऐसी समस्या है जो किसी भी समय और कुछ भी काम करते समय आ सकता है। इसलिए ऐसे व्यक्ति अगर ड्राइविंग कर रहे हो तो, तो सबसे बड़ा खतरा उन लोगों के लिए हो सकता है। आज के समय में नींद की बहुत सारी समस्याओं से बहुत सारे लोग जूझ रहे हैं। sleep attack के कारणों की बात करें तो ये समस्या का भी जो मेन कारण क्या है ये हमें अभी तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन कुछ हद तक ये समस्या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की वजह से भी हो सकती है। अगर हमारे शरीर की बात करें तो हमारे मस्तिष्क पे मौजूद एक केमिकल जिसको ऑरेक्सिन कहा जाता है वो आपकी नींद को प्रभावित करता है। इसके अलावा अनुवांशिक कारण हो सकती हैं, बचपन में मस्तिष्क पे लगी कोई चोट इसकी वजह हो सकती है, शरीर में हार्मोन का असंतुलन भी इसका कारण हो सकता है। इसके साथ साथ स्ट्रेस, टेंशन, डिप्रेशन, इन सारी वजहों से भी sleep attack की समस्या हो सकती है। इसका सबसे मुख्य लक्षण यही दिखाई देता है कि अचानक से कुछ भी काम करते हुए अचानक से आपको बहुत तेज़ नींद आने लगती है, चाहे आप रात को कितनी ही देर तक सोए हों या आपने रात को कितनी भी ज़्यादा नींद ली हो।
शुरुआती दिनों में दिन में अचानक से नींद आना, बार बार नींद की झपकी आना, मांसपेशियों नियंत्रण ना होना, sleep paralysis जैसे लक्षण sleep attack की समस्या में नज़र आते हैं। Sleep attack के लिए आप होम्योपैथी के उपचार को ज़रूर आजमा कर देखें। नींद से जुड़ी कई सारी समस्याओं का उपचार होम्योपैथी में मौजूद है। नींद से जुड़ी समस्याओं के लिए वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में homeopathic medicine for sleep disorder का वीडियो आप देख सकते हैं। इन सब बातों के साथ साथ कुछ टिप्स को फॉलो करके आप काफ़ी हद तक इस समस्या से राहत पा सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले ये जानें कि आपको कितनी नींद की ज़रूरत है। सोते समय आरामदायक वातावरण बनाएं, जैसे सोने के लिए शांत, सहज और आरामदायक जगह तैयार करें। रात के समय में कैफीन या निकोटीन के सेवन से बचें। इसके लिए आपको शाम चार बजे के बाद या सोने से छः घंटे पहले कॉफ़ी वगैरह का सेवन ना करें। दिन की शुरुआत हमेशा व्यायाम के साथ करें, इससे आपको रात की नींद में जो सुधार मिलेगा। सोने से पहले भारी व्यायाम करने से बचें। इसके साथ ही खान पान का ध्यान दें, दिन के समय में ज़्यादा पानी का सेवन करें। ये कुछ टिप्स हैं जिसको फॉलो करके आप नींद की समस्या से राहत पा सकते हैं। अगर आपकी कोई अपनी प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आप चाहें तो डॉक्टर से पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। consultation के लिए नंबर आपको दिया गया है स्क्रीन पर, इस पर whatsapp करें अपनी प्रॉब्लम्स को। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, नमस्कार।